हाल ही में उन्नीसवीं सदी के समाज सुधारकों में शामिल सावित्रीबाई और ज्योतिराव फुले की कम उम्र में हुई शादी का कथित तौर पर मजाक उड़ाने के लिए maharastra के राज्यपाल की alochana की गई थी। महात्मा ज्योतिराव फुले और savitribai phule की गिनती भारत के सामाजिक एवं शैक्षिक इतिहास में एक असाधारण युगल के रूप में की जाती है। उन्होंने महिला शिक्षा और सशक्तिकरण की दिशा में तथा जाति एवं लिंग आधारित भेदभाव को समाप्त करने में पथ प्रदर्शक का कार्य किया है। वर्ष 1840 में जब बाल विवाह एक सामान्य बात थी, उस समय 10 साल की उम्र में सावित्रीबाई का विवाह ज्योतिराव से कर दिया गया, जो कि उस समय 13 वर्ष के थे। बाद के समय में इस जोड़े ने बाल विवाह का विरोध किया और विधवा पुनर्विवाह का भी वकालत की। ज्योतिराव फुले एक भारतीय सामाजिक कार्यकर्ता, विचारक, जाति प्रथा विरोध, समाज सुधारक और maharastra के लेखक थे। उन्होंने ज्योतिबा फुले के नाम से भी जाना जाता है। वर्ष 1841 में फुले का दाखिला Scottish missionary high school Pune में हुआ, जहां उन्होंने अपनी शिक्षा पूरी की। उनकी विचारधारा स्वतंत्रता, समतावाद और समाजवाद पर आधारित थी। फुले थॉमस पाइन की पुस्तक द राइट्स ऑफ मैन से प्रभावित थे। उनका मानना था कि सामाजिक बुराइयों का मुकाबला करने का एकमात्र तरीका महिलाओं व निम्न वर्ग के लोगों को शिक्षा प्रदान करना था। 11 मई 1888 को maharastra के सामाजिक कार्यकर्ता विट्ठल राव कृष्णजी वांडेकर द्वारा उन्हें महात्मा की उपाधि से सम्मानित किया गया। वर्ष 1848 में उन्होंने अपनी पत्नी सावित्रीबाई को पढ़ना लिखना सिखाया, जिसके बाद इस दंपति ने पुणे में लड़कियों के लिए पहला स्वदेशी रूप से संचालित स्कूल खोला, जहां वे दोनों शिक्षण का कार्य करते थे। वो लैंगिक समानता में विश्वास रखते थे और अपनी सभी सामाजिक सुधार गतिविधियों में पत्नी को शामिल कर अपनी मान्यताओं का अनुकरण करते थे। वर्ष अठारह सौ बावन तक फुले ने तीन स्कूलों की स्थापना की थी, लेकिन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद धन की कमी के कारण वर्ष अठारह सौ अट्ठावन तक ये स्कूल बंद हो गए थे। ज्योतिबा ने विधवाओं की दयनीय स्थिति को समझा तथा युवा विधवाओं के लिए एक आश्रम की स्थापना की और अंततः विधवा पुनर्विवाह के विचार के पैरोकार बन गए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।